बच्चों, Gurukul class 10th में आपका स्वागत है। आज हम लोग class 10th के साइंस में सिक्स चैप्टर नियंत्रण एवं समन्वय पढ़ने वाले हैं और उस चैप्टर के अंतर्गत पादपों में समन्वय किस प्रकार होता है यह हम लोग इस टॉपिक को जानेंगे और इसके समन्वय के लिए जो पादप हार्मोन होता है उसके बारे में जानेंगे। तो आज यहाँ है पौधों में समन्वय किस तरह का होता है और पादप हार्मोन इसमें क्या भूमिका निभाता है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं, जिस तरह से अभी पढ़े थे कि मानव जंतुओं में समन्वय का काम जो होता है उसके लिए मस्तिष्क और मेरुरज्जु जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। लेकिन क्या पौधों में भी इसी तरह का कोई मस्तिष्क होता है, मेरुरज्जु होता है? इसका आंसर होगा कि नहीं। तब होता कैसे है? तो इसके लिए क्या होता है कि जो भी तरह के पेड़ पौधे में हो, या वृद्धि होने का काम हो, या फूलों का खिलने का काम हो, पत्तियों के निकलने का काम हो, या पत्तियों के गिरने का काम हो, या कलियों के खिलने का काम हो, फूलों का आकार बढ़ने का काम हो, या जड़ और तना में वृद्धि हो या उसकी मोटाई में वृद्धि हो, इन सभी तरह के कामों के लिए पौधों में जो है वह पादप हार्मोन होता है, न कि उसमें मस्तिष्क और मेरुरज्जु होता है। तो चलिए यह पौधा किस तरह से इन सभी क्रियाओं को करता है, इन्हीं के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो पादपों में रासायनिक समन्वय है, इससे संबंधित क्वेश्चन भी आपका बुक में है, उस बुक में देख लीजिएगा और उसका आंसर आप यही लिख दीजिएगा तो आपका आंसर हो जाएगा। तो इसका क्या है, कहता है पादप में रासायनिक समन्वय किस प्रकार होता है। तो पौधों में नियंत्रण और समन्वयन कुछ विशेष रासायनिक पदार्थों द्वारा होता है जिसे पादप हार्मोन कहते हैं। क्या कहते हैं उस विशेष रासायनिक पदार्थ को? पादप हार्मोन कहते हैं। यह पादप हार्मोन क्या करता है? तो यह हार्मोन पौधों की वृद्धि हो, फूलों का खिलना, पत्तियों का झड़ना, बीजों का बनना, जड़ों का निकलना आदि पादप क्रियाओं का नियंत्रण और समन्वय करता है। यही पादप हार्मोन का काम है और इसी पादप हार्मोन के माध्यम से पौधा में रासायनिक समन्वय का काम, कोऑर्डिनेशन का काम होता है। अब हम लोग जानेंगे कि पादप हार्मोन का परिभाषा भी ऊपर भी पढ़ चुके थे, लेकिन उसको थोड़ा सा विशिष्ट रूप से पढ़ लेते हैं कि पादप हार्मोन क्या है। यदि इसका क्वेश्चन आता है तो आप किस तरह से आंसर लिखिएगा। तो कहता है कि पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय कुछ विशेष रासायनिक पदार्थों द्वारा होता है जिन्हें पादप हार्मोन कहते हैं। अब प्रश्न उठता है कि पादप हार्मोन का क्या, कुछ पादप हार्मोन कौन-कौन होते हैं पौधे में और वह पौधों में कौन सा कार्य करते हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ जानेंगे। तो इसके अंतर्गत जो है पहला जो पादप हार्मोन है उसका नाम है auxins. इसके अलावा auxins कहिए या ऑक्सिन कहिए, एक ही बात है, ठीक है। इंग्लिश के अनुसार auxins है, हिंदी के अनुसार ऑक्सिन है।
दूसरा है जिब्रेलिन है, साइटोकाइनिन है, abscisic acid है, इथिलीन है, यह सब क्या है? पादप हार्मोन है। और हर हार्मोन का पौधा में अलग अलग काम रहता है, ठीक है। अलग अलग तरह के कामों के लिए यह हार्मोन जो है पौधों से उत्पन्न होता है, ठीक है। तो पहला जो है वह है auxins. auxins का क्या काम है? यह तने के शीर्ष भाग में पाया जाता है और तने के शीर्ष भाग में पाए जाने का मतलब क्या है? यह वृद्धि में हेल्प कर रहा होगा, वृद्धि में सहायक होगा। तो यह तने के शीर्ष भाग में पाया जाता है। यह पादप हार्मोनों का समूह है जो वृद्धि का नियंत्रण करता है, ठीक है। आप देख चुके होंगे कि auxins का मेन काम है वृद्धि का नियंत्रण करना। अब इसका काम क्या है? तो वही वृद्धि से संबंधित सब काम होगा। तो इसके अंतर्गत जो पहला काम है वह है यह कोशिका दीर्घन। कोशिका दीर्घन मतलब कोशिका के आकार को बड़ा करना, ठीक है। जब कोशिका नवोद्भिद कोशिका होता है, छोटी कोशिका होता है, तो वह धीरे धीरे उसका आकार बढ़ते जाता है, वह मेच्योर्ड हो जाता है। जब मेच्योर्ड हो जाता है तो कोशिका फिर दो भागों में विभाजित हो जाता है। तो कोशिका विभेदन मतलब कोशिका का विभाजित हो जाना, कोशिका का आकार के बाद मैच्योर होने के बाद छोटे छोटे कोशिकाओं में फिर विभाजित हो जाना, तो कोशिका विभेदन को उत्प्रेरित करता है। दूसरा काम क्या है? यह बीजों के अंकुरन को बढ़ाता है। तो बीजों का अंकुरन का बढ़ाना मतलब बीज जब सुसुप्त अवस्था में रहता है तो जब उसको पानी के संपर्क में जैसे ही आ जाता है, पानी हवा के संपर्क में, तो उसके बाद उसमें क्या होता है? अंकुर निकलना शुरू हो जाता है। और वही जब अंकुर निकलता है तो उस अंकुर को निकालने में यह auxins हार्मोन सहायता करता है। दूसरा जो हार्मोन है उसका नाम है gibberellins, ठीक है। तो gibberellins क्या है और इस किस तरह से पौधों में कौन तरह का काम करता है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो gibberellins जो है जटिल कार्बनिक यौगिक है और यह बढ़ते हुए तनों और जड़ों के अग्र अग्रस्थ भाग पर पाया जाता है। जो भी जड़ हो या तना हो, उसका जो सबसे कोमल पार्ट होता है, सबसे टॉप पार्ट, ठीक है, उसी पार्ट में यह पाया जाता है। तो इसका क्या क्या काम है? तो इसका काम है कि यह पत्तियों और फूलों फलों की वृद्धि में सहायता करता है। पत्ती हो या फूल फल हो, उसका वृद्धि या उसके आकार को बड़ा करता है। दूसरा है यह बीजों की प्रसुप्ति। प्रसुप्ति का मतलब क्या हुआ? यह सुसुप्त अवस्था में रहता है। जैसे हम बताएं कि कोई भी धान हो, गेहूं हो या चना हो या कोई भी तरह मक्का हो, यह सब क्या है, जब हम लोग बोरा में या घर में रख ले रहते हैं, यह सुसुप्त व प्रसुप्ति अवस्था में रहता है। और जैसे ही यह नमी, हवा और जल के संपर्क में आ जाता है, वह फिर एक्टिव हो जाता है और वह अंकुरित होने की ओर अग्रसरित हो जाता है। तो यह जो प्रसुप्ति है उसको भंग कर देता है और अंकुरित होने के लिए प्रेरित कराता है। तीसरा क्या है? यह बीजहीन फलों के विकास में सहायक होता है। बहुत से बीज ऐसे देखिएगा फल जिसमें बीज नहीं पाया जाता है, तो नहीं पाने का कारण है इस हार्मोन की अधिकता। इसी हार्मोन के कारण उसमें बीजहीन फल बनते हैं। तो बीजहीन फलों के विकास में भी यह सहायक हार्मोन होता है।
तीसरा जो हार्मोन है उसका नाम है साइटोकाइनिन। तो साइटिक, साइटोकाइनिन जो हार्मोन है यह क्या काम करता है? तो यह वृद्धि उत्प्रेरक हार्मोनों का समूह है। इस समूह के सभी हार्मोन मूलतः कार्बनिक पदार्थ हैं और यह फलों और बीजों में पाया जाता है। यह कहाँ पाया जाएगा? साइटोकाइनिन फल और बीज में पाया जाएगा। तो इसका क्या काम है? तो इसका काम है पहला कि यह पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि में सहायक होता है। जो भी कली निकलते हैं फूल या फूल का जो भी कली निकलता है उन फूल के कलियों के वृद्धि में यह सहायक होता है। दूसरा क्या है? यह बीजों के अंकुरन में भी सहायक होता है। जो बीज जो अंकुरित होते हैं उसमें भी यह सहायता करता है। चौथा जो हार्मोन है वह एब्सिसिक अम्ल है। abscisic acid कहिए या ए बी ए भी हार्मोन कहा जाता है। ए बी ए, ए बी मतलब एब्सिसिक, ए से एसिड। तो यह जो है पौधा के लिए हानिकारक हार्मोन है। यह वृद्धि पौधा के लिए क्षति पहुंचाने वाला हार्मोन है, लेकिन पौधों के अंतर्गत यह उत्पन्न होता है। तो यह क्या काम करता है? यह पौधों के पत्तियों, फलों और बीजों में पाया जाता है, ठीक है। और जब इसकी अधिकता अधिक हो जाता है तो क्या होता है, इसे देख लीजिए। इसका कार्य क्या है? तो इसका कार्य है यह वृद्धि को मंद करता है, यह वृद्धि को रोकने में सहायता करता है तथा फलों और पत्तियों को पौधों से अलग करता है। अब देखिएगा कि पत्ती या पत्ती हो या फल हो, यह सब देखिएगा पकने के पहले ही गिर जाता है। तो इस हार्मोन की अधिकता के कारण ऐसा होता है। इसीलिए कहें कि यह अब्सिसिक अम्ल जो है यह पौधों के लिए हानिकारक हार्मोन है, लेकिन पौधों में उत्पन्न होता है, इसलिए पौधा को इसको करना पड़, झेलना पड़ता है इसका प्रभाव। अगला है क्या काम है? यह आरएनए, प्रोटीनों और पर्णहरित की हानि को उत्प्रेरित करता है। यह इसका दूसरा फंक्शन है।